नमस्कार, स्वागत आप सभी का। आपके साथ मैं हूं पुनीत मिश्रा। छत्तीसगढ़ का आज सालाना बजट आ गया, यानी कि जो भी लेखा जोखा, खर्चा कितना होगा, ये सब कुछ आज पेश कर दिया गया। आज साय सरकार ने अपना पहला बजट पेश किया है और इस बजट में राम राज्य की परिकल्पना के साथ दो तक छत्तीसगढ़ को विकसित राज्य बनाने का संकल्प लिया गया। आइए सबसे पहले आपको बताते हैं कि वित्त मंत्री ओपी चौधरी के बजट भाषण की प्रमुख बातें क्या रही। तो छत्तीसगढ़ में पहला डिजिटल बजट पेश किया गया। डिजिटल इसलिए क्योंकि इसे डिजिटलाइज तरीके से पेश किया गया, नहीं तो हमेशा हमने देखा है कि एक अटैची होती है और उसमें जो कागज रहते हैं उसको पढ़ते हैं वित्त मंत्री, लेकिन इस बार अलग तरीके से एक टैबलेट जो है वो लाए गए थे और लाया गया और उसी के जरिए इसे पेश किया गया। एक लाख सैंतालीस हजार पांच सौ करोड़ का यह बजट रहा। पिछले साल के मुकाबले बाईस फीसद का इसमें इजाफा हुआ है। अमृतकाल की नींव और ग्रेट सीजी की थीम इसमें रखी गई है। बजट में मोदी की गारंटी की छाप भी नजर आई है और साथ ही साथ राम राज्य की परिकल्पना साकार करने का इसमें संकल्प लिया गया है। पांच साल में छत्तीसगढ़ की जीडीपी को दोगुना करने का टारगेट भी रखा गया है। तो पांच साल का टारगेट इसमें तय है। इसके अलावा बिजली बिल उपभोक्ता जो हैं उनके लिए कितनी बड़ी सौगात है, चार सौ यूनिट तक बिजली बिल आधा करने का वायदा इसमें किया गया है, प्रावधान किया गया है। और अच्छी बात यह है कि बजट में कोई नया कर यानी कि नया टैक्स लगाया नहीं गया है। इसके अलावा गांव, गरीब, किसान, युवा और महिलाओं पर इस बजट में फोकस नजर आता है। तो बजट में मोदी की गारंटी की छाप भी नजर आई है, किसानों का ध्यान रखा गया है और खास बात यह है कि युवाओं के लिए भी एक प्लान तैयार किया गया है। विष्णु के बजट में जय श्री राम आधी आबादी पर पूरा जोर देखने को मिल रहा है। अमृतकाल के बजट में ग्रेट सीजी भी नजर आ रहा है। तो छत्तीसगढ़ में आज विष्णुदेव सरकार का पहला बजट पेश हो गया, जिसमें मोदी की गारंटी की छाप नजर आई। अमृतकाल की नींव और ग्रेट सीजी की थीम पर पेश किए गए बजट में गांव, गरीब, किसान, महिलाओं और युवाओं पर फोकस किया गया। बजट के बाद वित्त मंत्री ओपी चौधरी से खास बात की हमारे न्यूज एडिटर अभिषेक शुक्ल ने।
तो वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने आज छत्तीसगढ़ सरकार का पहला बजट यहाँ पर पेश किया है। ओपी चौधरी जी, बजट आपने पेश किया है, क्या दिमाग में था इसको पेश करने से पहले, क्या टारगेट था?
ज्ञान, गरीब, युवा, अन्नदाता और नारी, इन चारों समूहों को जो मोदी जी की विजन समाज को जिस रूप में देखती है, उनके लिए समर्पण के साथ प्रावधान करना, हमारे जिससे अधिकाधिक ट्राइबल भाइयों को, अनुसूचित जाति के भाइयों को, सबको इसका लाभ मिलता है। इस जब इस विजन के साथ हम चलते हैं तो पिछड़ों को, दलितों को, आदिवासियों को, सबको इसका बड़ा लाभ मिलता है। तो एक उनके लिए वेलफेयर स्कीम्स लाना और दूसरी ओर छत्तीसगढ़ के बेहतर भविष्य के लिए एक बड़ा सपना, एक बड़ा लक्ष्य निर्धारित करके उसके लिए रणनीति तय करना, ताकि हमारी सरकार उस दिशा में लगातार प्रयास कर सके। ये मुख्य चुनौती के रूप में मैंने पिछले डेढ़ महीने में काम किया और उसी अनुरूप विष्णुदेव साय जी के नेतृत्व में हमने बजट प्रस्तुत किया है।
मोदी की गारंटी भी क्या दिमाग में थी?
निश्चित रूप से जब हम बात करते हैं मैं ज्ञान की, गरीबों के लिए, युवाओं के लिए, अन्नदाता के लिए, के लिए, नारी के लिए, तो इन सब के लिए मोदी की बड़ी बड़ी गारंटियां थी हमारे जनसंक हमारे संकल्प पत्र में। तो उसको हमने सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए सारी वेलफेयर स्कीम्स को भी लागू किया है और कैपेक्स में भी पिछले साल की तुलना में बीस प्रतिशत की वृद्धि की
पिछली सरकार के नेताओं का कहना है कि हमारी किसी भी स्कीम को बंद नहीं किया, मतलब वो अच्छा मान रहे थे।
है। <laughs> जो जो उन्होंने जहाँ पे गड़बड़ झाला किया है वो सब समाप्त प्राय हो रहे हैं, हो जाएंगे। और अगर कोई अच्छी चीज़ उन्होंने की होगी तो उसको हम कैरी फॉरवर्ड भी करेंगे, उसमें हमको कोई संकोच नहीं है। लेकिन उनकी अधिकांश स्कीम घटिया थी, भ्रष्टाचार प्रेरित थी और अपने आप खत्म हो जाएंगे।
आपको लगता है युवाओं और महिलाओं पे भी अच्छा खासा फोकस आप लोगों का था, इंफ्रास्ट्रक्चर जो पिछली सरकार की एक बड़ी कमजोरी थी,
एक बैलेंस करने का हमने प्रयास किया, चाहे युवा भाई बहन हो, चाहे माता मातृशक्ति हो, चाहे गरीब हो, चाहे किसान हो, उनके लिए वेलफेयर स्कीम लाना किसी भी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के लिए सबसे बड़ी प्रायोरिटी होती है। वो भी हमारा फोकस था। और साथ ही साथ ही कैपेक्स को इंश्योर करना ताकि भविष्य का रास्ता आगे बढ़ सके, हमारी इकोनॉमी ग्रो हो सके। इकोनॉमी ग्रो होगी तभी हमारे पास ज़्यादा टैक्सेस आएंगे और ज़्यादा टैक्स आएंगे तभी हम गरीबों के लिए ज़्यादा वेलफेयर के कल्याण के काम कर पाएंगे। तो इसलिए दोनों पे बैलेंस रख के काम करना हमारे लिए हमारी रणनीति थी और उसी दृष्टिकोण से हमने बजट प्रस्तुत किया।
प्रशासनिक अनुभव कितना काम आया इसको बनाने में?
हाँ, निश्चित रूप से आईएएस बहुत बड़ा एक्सपोजर देता है। आप एक छोटे से सब डिवीज़न में सब सब मजिस्ट्रेट के रूप में भी काम करते हो और दिल्ली के संसद हो चाहे मसूरी की एकेडमी हो, वहाँ देश और विदेश के बड़े बड़े संस्थानों से भी आप जुड़ते हो, तो ऊपर से नीचे तक का एक बड़ा एक्सपोजर आईएएस के माध्यम से मिलता है। और वहाँ से यात्रा स्विच करके मैं जब लोकतंत्र में आया तो मेरे मूल जीवन, मूल गांव से मेरा जो जुड़ाव है वो भी बहुत काम आया, प्रशासनिक अनुभव भी काम आया। मैंने अपने ज़िंदगी के पहले अठारह साल एक छोटे से गांव में बिताए हैं, वो भी अनुभव काफ़ी काम आता है।
इसके बजट के बाद कुछ रिएक्शन आपके सीनियर्स की तरफ से?
नहीं, एवरीबॉडी is happy कि हमने एक बड़ा टास्क अपने हाथ में लिया, बहुत बड़ा चैलेंज अपने हाथ में लिया है कि पाँच साल के अंदर, पाँच साल के भीतर जीडीपी को दुगना करना बहुत बड़ा टारगेट है, बहुत महत्वाकांक्षी टारगेट है। लेकिन विष्णुदेव साय जी के नेतृत्व में इस दिशा में हम लोग बहुत मेहनत करेंगे।
आपके होम मिनिस्टर, आपकी वाइफ, उनसे कुछ रिएक्शन आया?
ऐसी is happy, मतलब उनको अच्छा लगता है, हाँ उनको अच्छा लगता है।
बजट बैठ के देख रही थी वो।
और बजट बनाते समय और अभी हम लोग कई चर्चाएं करते थे तो she is happy.
तो वित्त मंत्री ओपी चौधरी हमारे साथ थे। पहला बजट आज उन्होंने पेश किया है और उनका मानना है कि सभी को इसमें समावेश करने की कोशिश थी। मोदी की गारंटी बहुत अहम है, महिला हो चाहे युवा हो, सब पे उनका फोकस था और सीनियर से अप्रिसिएशन मिला है और यहाँ तक कि उनकी अपनी वाइफ से भी उनको अप्रिसिएशन यहाँ पर मिला है। कैमरामैन इमरान के साथ अभिषेक शुक्ल, News18 Chhattisgarh, रायपुर।
और रायपुर से खबर आपको बता रहे हैं, सीएम साय ने बजट को ऐतिहासिक बजट करार दिया है। पहला बजट उनकी सरकार का और उन्होंने कहा है कि यह बजट ऐतिहासिक है। चार क्षेत्रों में हमारा फोकस रहा है, ये सीएम ने कहा है। कहा है कि हमारा फोकस जो है गरीब पर है, युवा पर है, अन्नदाता यानी किसान पर है और नारी पर है। इस बजट में चार चीजों पर जोर देखने को मिल रहा है और चरण पादुका योजना जो है इसको फिर से शुरू किया जाएगा। डॉक्टर रमन सिंह की सरकार में ये चरण पादुका योजना शुरू की गई थी, इसे फिर से शुरू करने की बात कही गई है। इसके अलावा किसानों के लिए बजट में भारी प्रावधान का जिक्र उन्होंने किया और यह भी कहा कि नारी सशक्तिकरण के लिए भी कई सारे प्रावधान हैं और मोदी की हर गारंटी पूरी की जाएगी। विवाहित महिलाओं को हर महीने एक हजार दिया जाएगा और कोई भी क्षेत्र इस बजट में हमने छोड़ा नहीं है। चहुमुखी विकास का बजट हमने पेश किया है।
और बोनस देने का भी प्रावधान किए हैं। गरीब लोग जूते चप्पल तक खरीद नहीं सकते और आप सबको मालूम है कि तेंदू पत्ता तोड़ने के लिए जंगलों में जाना पड़ता है, तो उनके पांवों में कांटा खूंटी न गड़े, इसके लिए चरण पादुका योजना भी फिर से शुरू करने वाले हैं। उसी तरह से हम लोगों को, आप सब लोगों को मालूम है कि हमारा बस्तर और सरगुजा ये ट्राइबल क्षेत्र है और इसी क्षेत्र में तेंदू पत्ता भी है और इस बजट में सरगुजा और बस्तर के लिए विशेष प्रावधान किया गया है। ये भी गरीबों के लिए है। आज जो भूमिहीन हैं, जो मजदूरी करते हैं, ऐसे लोगों के लिए सरकार साल में दस हजार रुपया सहयोग देगी, इसका भी बजट में प्रावधान है। और भी कई <coughs> गरीबों के उत्थान के लिए इस बजट में प्रावधान किया गया है। उसी तरह से वाई का मतलब हुआ युवा, यूथ। यूथ के लिए भी इस बजट में बहुत प्रावधान है। एक तो जो पिछले समय में पीएससी के माध्यम से जो उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ हुआ, उसकी भी जांच हम लोग सीबीआई से करा रहे हैं।